बच्छा आज हम पढ़ने वाले हैं फ्लेमिंग्स राइट रूल के बारे में clear है so this rule is to find out the direction of induced current in a conductor which is moving perpendicular to the magnetic field clear है हमने क्या कहा था starting में है कि हम flaming right hand rule पढ़ेंगे EMI के लिए left hand rule पढ़ा था हमने magnetic effect of electric current के लिए चीक है तो इस rule को हम use करेंगे induced current की direction को पता करने के लिए find out करने के लिए clear है so this rule क्या कहता है according to this rule stretch the thumb four finger and middle finger of your right hand in such a way that they are mutually perpendicular to each other जैसे हमने left hand के लिए कर रहा था वैसे हम right hand के लिए करेंगे इस तरह से clear है तीरनों कैसे होने चाहिए एक दूसरे के mutually perpendicular होने चाहिए तो यह four finger है यह किसकी direction देगी magnetic field की thumb direction देगा motion of conductor की तो जो middle finger है that gives a direction of induced current clear है तो direction जो है magnetic field की वो middle finger किसकी direction देगी हमें induced current की direction देगी clear है इसी के इसी के बेस्वाम AC generator के बारे में पढ़ेंगे और उसमें जो induced current बनेगा तो उसकी डिटेक्ष्ट के बारें पढ़ेंगे ठीक हे तो यह सी जनरेटर क्या होता है तो यह करते हैं हमारे पास जो mechanical energy होती है इसको convert कर देते है electrical energy में और यह और यह यह बर्क करते है अधर प्रिंसिपल उफ electromagnetic anatic induction इसमें क्या होगा यサही ही पूस्ट करेगा तो उसमें क्या होगा induced current वनेगा जासे स्में क्या जो नमब्र of lines हैं वो change होती रहेंगी तो इसमें से current वनेगा induced current वनेगा क्लियर है त dog principle की आपर ये वरक करता है इस सब्रेटर आप ने देखा होगा कि इनको होगे कुछ जो बर करते हैं उसको इसको कर देया एलेकर सकते हैं इस में में लगा होगा लोगा प्लेस कर रहे है महाँ पास कई थी split ring होती थी, यहाँ पे क्या है, slip rings है, slip rings है, they are electrical components that are used to transfer power to and flow from the rotor of an AC generator, यह rotor लगा है, इस में से क्या करेंगे, power को transfer करेंगे to and flow direction में, ठीके, slip rings लगी है, sorry, हाँ, यह slip rings लगी है, जैसे coil move करेगी, तो इसके circle में move है, ऐसे move करेगी, इसमें, यह स्लिव यह S2 के साथ connected है कि इसका end, तो यह इस तरह से move करेगा, clear है, आप देखो, इसकी working समझा देता हूं तुमें मैं, देखो, working में क्या होगा, स्क्राइब, यहाँ से magnetic field की direction, आप दूश साथ, यह magnetic field की direction है, ठीक है, तो अपने अफ, जो अपने four finger से उनको stretch करो, इस तरह से, four finger है, वो direction देख, इसकी magnetic field की, thumb direction देख, इसका rotator की, और जो middle finger होगी, वो उनकी किसकी direction देगी, induced current, clear है, तो देखो, यहाँ मैंने इसको magnetic field की direction में रखा, stretch करके इस तरह से, clear है, तो जो thumb है, वो direction दे रहा है, किसकी, वो, जो हमारे पास, यह वाला end हो गई है, कहाँ move करेगा, downward move करेगा, inward direction में, तो जो induced EMF बनेगी, वो किस direction हो मैंनेगी, downward direction में, तो induced current बनेगा, वो किसकी, इसकी direction क्या होगी, इस तरह downward, तो induced current इस तरह से आएगा, यहाँ पे, clear है, इस में से यहाँ जाएगा, इस तरह से, gyarvanometer में इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से, और, इस तरह से circuit को complete कर देगा, clear है, जैसे हाफ revolution हो जाएगी, तो क्या होगा, यह हाफ revolve कर जाएगा, तो RS यहाँ आजेगा, और QP यहाँ चला जाएगा उस टाइम पर क्या होगा फिर अब RS यहाँ पर कहां आ रहा था Outward आ रहा था यहाँ पर RS कहां जा रहा होगा Inward direction में जा रहा होगा Clear है यह इस तरह से rotate कर रहा है इस तरह से हो जाएगा Clear तो RS यहाँ पर आ जाएगा जिस तरह से हमने electrical Sorry जिस तरह से हमने DC motor में पड़ा था उसी तरह से RS यहाँ आ जाएगा यह downward direction में जाएगा अगर यह downward में जाएगा तो इसमें जो current की direction होगी वो कैसे होगी Reverse हो जाएगी Clear है RS में यहाँ पर current की direction किस तरह से है S to R है वहाँ पर कैसे होगी R to S होगी यह point यहाँ आ जाएगा ठीक है यहाँ पर R यहाँ पर S तो direction फिर ऐसी फिर ऐसे अब direction किस तरह से जाएगी यहाँ पर होगी ring इस तरह से इस तरह से इस तरह से इस तरह से तो जो galvanometer है उसमें deflection क्या हो जाएगी reverse हो जाएगी clear है अगर यह clear नहीं हो रहा है तो इसके अलेक्सी diagram बना के तो देखना और उसमें फिर से flaming right hand tool लगाना और फिर तुम उसमें direction देखना current की किस तरह से flow हो रहा है यह S point यहाँ आ जाएगा वह किस तरह से चलता है इस तरह से जो DC मूव करती है DC स्टेट लाइन में मूव करती है एक ही side move करती है यह दोनों side move करता है clear है this is DC this is AC यह चलता है sine wave की form है clear है इसको हम sinusoidal wave भी कहते है तो देख उसकी working में सेम आपने क्या लिखना है when armature rotates between the plates of magnet upon an axis perpendicular to the magnetic field the flux linkage of the armature coil changes flux क्या हो रहा है change हो रहा है continuously due to this and induced emf in the armature ठीक है इसकी बचसे क्या हो रही है emf is induced हो रही armature में this produce an electric current that flow through the galvanometer तो जो यहाँ पे जो current बन रहा है वो कहा से निकल रहा है galvanometer में से and the galvanometer swing between positive and negative value देख अब galvanometer में आपको कहा क्या एक वार ये positive value देगा एक वार ये negative value देगा क्योंकि येसी है वो और current की direction क्या हो रही है reverse हो रही है this indicates that there is an alternating current flowing through the galvanometer तो इससे हमें क्या बता चल रहा है कि जो galvanometers में से कौन सा current flow रहा है एसी current flow रहा है ठीक है the direction of induced current is given by flaming right hand rule तो जो direction मिलेगी हमें induced current की वो किसकी help से मिलेगी flaming right hand rule की help से clear है बब्धोर कैसे का जो नर्डल की पीसने जो जीक कि बनातरश प्योंकि faktioni